दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस पार्टी को मिला बहुमत, बीजेपी पिछड़ी सत्ता से हुई बाहर। दोस्तों हिमाचल प्रदेश में अब परिणाम स्पष्ट होने लगे हैं, रुझान परिणामों में बदलने लगे हैं। आपको बता दें, हर पाँच साल में सरकार बदलने का सिलसिला इस बार भी जारी रहा। भाजपा को 26 और कांग्रेस को उनचालीस सीटें मिलती दिखाई दे रही हैं, साथ ही अन्य को भी तीन सीटें मिली हैं। हिमाचल में वहीं 11 में से 9 बीजेपी के मंत्री हार गए, सिर्फ जयराम ठाकुर और ऊर्जा मंत्री अपनी लाज बचा सके। और वहीं अपनी हार स्वीकार करते हुए सीएम जयराम ठाकुर ने इस्तीफा भी राजभवन जाकर राज्यपाल को सौंप दिया है। दोस्तों कांग्रेस हाईकमान भी इसी बीच शिमला के लिए रवाना, विधायकों को एक जगह बुलाया गया, छत्तीसगढ़ विधायकों को भेजने की तैयारी है। हरियाणा के पूर्व सीएम और प्रदेश कांग्रेस के लिए ऑब्जर्वर नियुक्त किए गए भूपेंद्र सिंह हुड्डा और प्रदेश प्रभारी राजीव शुक्ला मामले पर पूरी नज़र जमाए हैं और खबर निकल के आ रही है कि विधायकों की सुरक्षा भी बढ़ा दी गई है। साथ ही यह भी बताया जा रहा है कि कांग्रेस विधायकों को पहले किसी गुप्त जगह पर बुलाकर इकट्ठा किया जाएगा, इसके बाद सभी को छत्तीसगढ़ भेजने की योजना है। देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर विधायकों की खरीद फरोख्त की संभावना बन रही है, जिसके चलते कांग्रेस पार्टी उन्हें अपने कांग्रेस शासित राज्य छत्तीसगढ़ में भेजने की तैयारी कर रही है। ये दोस्तों बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ इस समय की निकल के आ रही थी। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक एक शेयर जरूर कीजिएगा। आप सभी का वीडियो देख।